नमस्कार दोस्तों, वेलकम टुझा माय चैनल, माय क्रियेशन्स और यहां पर हम करें मेरे प्लाय दूंगी और चलिए हम इसकी कटिंग देख लेते हैं तो इसके लिए हमने लिया है दो मीटर कपड़ा जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था लंबाई आपको पेडिकोट की फुल लेनी है जितनी भी है आपकी अगर हाइट कम है तो आप नीच वीडियो में देख सकते हैं सेम प्रोसेस में भी है इसे इसमें हम चार इंच पे हम मार्किंग करेंगे और हमारा कपड़ा फोल्ड किया हुआ है दो भाग में यह भी कॉटन का कपड़ा है जो पैटिकोट के लिए आता है तो इसे आप ऐसे फोल्ड करिए पाच इंच पे मा अपड़ा निकलेगा जो कि हमारे कमर की तरफ जुड़ेगा जिसमें हम डोरी डालते हैं फरक इसमें बस इतना है कि उसमें आपने चार कली देखी होगी इसमें आप छे कली देखेंगे वह आपके उपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा बनाना चाहते है और सिलाई की आप लोगों को सौरी पर फिला तो देखो देखेंगे यहां में हमने यह डोरी के लिए एक इंच कप्रा निकाली है बगल के निकाला है और पांच इंच कप्रा निकालने के बाद सेम पांच इंच की एक पटी हमने और निकाली है कमर में जोडने के लिए जैसे मैंने लास्ट वीडियो में निकाली थी अब इस बचे हुए कप्डे को हम ऐसे दुबारा फोल्ड करेंगे पिर इसको ऐसे चार बार फोल्ड किया कबड़े को बराबर कर लेज़े यहां से चेंज यहां पे 6 कली का हम बना रहे हैं इसलिए हम यहां पे 6 इंच ले रहे हैं उसमें 4 कली का था तो हमने 10 इंच लिया था और इस कॉर्णर से 6 इंच अब इसे हम से जैसे हमने उसमें फोल्ड किया था तो आप मार्किंग तक इसको फोल्ड करिए जहां पर आपने मार्किंग लगाया है दोनों तरफ से फोल्ड हमारा मार्किंग की तरफ जाएगा दस छे इंच पर अब इसको कटिंग कर लेज़े पटिगोट सिलना और काटना बहुत ही आसान है और मेरी वीडियो बहुत शॉट है इसे आप जब आसानी से देख भी सकते है अगर आपकी कोई शिकायते हो तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर ना भूले हम उसमस उधार लाएंगे ये छे कली का बडिकोट हमने काटा है नेक्स इसकी सिलाई की वीडियो अभी मैं अपलोड करूंगी ये एक तरफ हम चोड़ा वाले को बीच से नहीं कटिंग करेंगे तो ये चोड़ा वाला हम बीच में लगाएंगे ये डबल डबल है आप देख सकते हैं यहां पर और जो पतला पतला वाला है दो दो यानि दो दो चार और ये बीच में चोड़ा वाला दो छे दोनों तरफ का और ये उपर आपका नेफा का कपड़ा लगेगा कमर जितनी चोड़ी हो आप जितना चाहे कर सकते हैं अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कमेंट और शेयर करना ना भूले साथ में ही अगर अभी दग आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और साथ में दबाएं बेल बटन ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका मेरा ये वीडियो देखने के लिए और एक बार फिर आपका शुक्रिया मेरे 400 subscribers बनाने के लिए और आप मेरे वीडियो को और चैनल को लिक, चैरलन के लिक को शेयर करें ताकि और लोग भी इसको सब्सक्राइब करें थैंक यू फर वाचिंग